दोस्तों, Study Mood में आपका स्वागत है। CSBC ने Bihar fireman वाले अभ्यर्थी जो 2380 पदों का फिजिकल की तैयारी कर रहे हैं, ऑफिशियल तौर पर आपका डेट घोषित कर दिया है, नोटिस भी जारी किया है। फिजिकल के समय क्या क्या प्रावधान होता है, यानी कि फिजिकल के समय कौन सा डॉक्यूमेंट्स आपको ले जाना है, कैसे फिजिकल में आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं, एडमिट कार्ड कब से आपका डाउनलोड होगा, ये सभी जानकारी इस वीडियो में आपको मिलेगा। तो वीडियो शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा। आपको सबसे पहले CSBC यानी central selection board of constable के ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाना होगा। यहाँ आने के बाद आप देखिएगा बिहार फायर सर्विस वाला टैब में आइएगा तो ये आपको देखिएगा 1 अक्टूबर 2022 के डेट में ये आपको नोटिस दे दिया गया था, ठीक है। और ये नोटिस आप डाउनलोड कर लीजिएगा, यहीं पर आप क्लिक कीजिएगा तो ये डाउनलोड हो जाएगा, देखिएगा। और डाउनलोड कर, मैं इसे डाउनलोड फिर से कर लेता हूँ और फिर यहाँ पर देखिए पीडीएफ में इसे खोलता हूँ, ठीक। तो पीडीएफ में इसे खोलिएगा तो ये सभी जानकारी इसमें दिया हुआ है। और ये दो चीज़ के बारे में बहुत महत्वपूर्ण है, एक तो Physical Date, और Physical Date पहले ही मैंने बता रखा था कि 8 या 9 नवंबर दो दिन आपको डेट प्रस्तावित है और उसी दिन से आपका फिजिकल स्टार्ट हो जाएगा, तो 8 नवंबर या 9 नवंबर। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि, अ, ये अग्निशमन, अग्निशमन में आप देख सकते हैं कि अग्निसेवा मतलब कि फायरमैन में ये आपको कौन कौन शारीरिक दक्षता परीक्षा या अभिलेख सत्यापन में इसके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में आ, इसके लिए नोटिस है। अब इसका जो एग्जाम हुआ था 2380 पदों के लिए, ये हुआ था एक तो आपको कब 27 मार्च 2022 को हुआ था, और फिर एक सौ चौरानवे जो ओएमआर सीट गुम हो गया था, फिर उन लोगों का अभ्यर्थी का दोबारा एग्जाम हुआ और वो हुआ था 28/8/2022 को, ठीक। और लिखित परीक्षा के आधार पर आपको देखिएगा कि ये शारीरिक दक्षता परीक्षा में आपको सम्मिलित होने दिया जाता है, यानी कि 5 गुना जो रिजल्ट दिया गया था उनका फिजिकल मीन्स के उपयुक्त चयनित अभ्यर्थी शारीरिक दक्षता परीक्षा दिनांक 8 नवंबर 2022 से आयोजित की जाएगी, यानी कि 8 नवंबर 2022 से आपका फिजिकल आयोजित किया जाएगा। और यहाँ पर एक बात और सोचनीय है, मतलब सोचने वाला चीज़ है कि जिन अभ्यर्थी का अपना रिजल्ट नहीं देख पाए थे, जैसे रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं था या रोल नंबर नहीं था, उसके कारण अपना रिजल्ट नहीं देख पाए थे, उनके लिए महत्वपूर्ण सूचना कि जैसे ही आपका एडमिट कार्ड डाउनलोड शुरू होने लगेगा, आप अपना मोबाइल नंबर जो आप फॉर्म भरते समय दिए होंगे, डेट ऑफ बर्थ डालकर आप देख सकते हैं। अगर आपका एडमिट कार्ड डाउनलोड हो जाएगा तो मतलब समझिएगा कि आपका रिजल्ट हुआ है, और एडमिट कार्ड जब डाउनलोड होगा तो उसमें बताएगा ही आपका आपका फिजिकल है, तो उतना ही समय आपको मिलेगा, तो वो भी अभ्यर्थी अपना देख सकते हैं। और जो पहले से देख रखे हैं वो तो उनको तो डाउनलोड करना ही है। कब से एडमिट कार्ड आपका डाउनलोड होगा तो ये 12 अक्टूबर 2022 से आपको ऑफिशियल वेबसाइट से अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं और 8 नवंबर से आपका फिजिकल स्टार्ट हो जाएगा, ठीक। अब यहाँ पर जो एडमिट कार्ड अपना नहीं डाउनलोड कर सकेंगे वो तीन, देख सकते हैं कि 3 नवंबर को और 4 नवंबर को CSBC के ऑफिस से जाकर वहाँ से ले सकते हैं, ठीक। तीन और 4 नवंबर दो यहाँ पर डेट प्रस्तावित किया गया है। अब यहाँ पर देखिए, चयनित अभ्यर्थी अभ्यर्थी की शारीरिक दक्षता परीक्षा की तिथि, समय और स्थान की सूचना प्रवेश पत्र पर दी जाएगी, यानी कि कहाँ आपका फिजिकल होगा इस बारे में जानकारी आपको एडमिट कार्ड पर ही दिया जाएगा। ये बात ध्यान में रखिएगा, अभी इसके बारे में कोई जानकारी नहीं दिया गया है। शारीरिक दक्षता परीक्षा में निर्धारित तिथि को प्रत्येक अभ्यर्थी सम्मिलित होना अनिवार्य है, अन्यथा वे अयोग्य माने जाएंगे और उन्हें दूसरा अवसर नहीं दिया जाएगा। शारीरिक दक्षता परीक्षा के दौरान ही अभ्यर्थी के दस्तावेज का भी जांच की जाएगी, इसके लिए कोई दूसरा अवसर उनको नहीं दिया जाएगा। फिर दे रहा है कि पीईटी पीईटी के तिथि पर सभी निर्दिष्ट समय पर अपने प्रवेश पत्र और नामांकित मूल प्रमाण पत्र तथा उनकी एक सेट स्वप्रमाणित छाया प्रति के साथ उपस्थित होंगे। कहने का मतलब कि डॉक्यूमेंट में आपको कौन कौन सा डॉक्यूमेंट्स ले जाना है, डॉक्यूमेंट्स का दो तीन कॉपी भी करा लीजिएगा, जीरोक्स कॉपी लग लीजिएगा, अपना फोटो ले लीजिएगा, कोई वैध पहचान पत्र ले लीजिएगा। यही सब आपको जानकारी इसमें दिया है। देखिए यहाँ पर कि वैध फोटोयुक्त पहचान पत्र जैसे आधार कार्ड अपना ले लीजिएगा या मतदाता पहचान पत्र या ड्राइवरी लाइसेंस, इंटरमीडिएट या समक्ष उत्तीर्णता का शैक्षणिक योग्यता प्रमाण पत्र यानी कि आपको इंटर किए हैं तो उसका आपको ले लेना होगा रिजल्ट, और आपको सर्टिफिकेट होगा तो वो भी ले सकते हैं, नहीं तो प्रोविजनल ले सकते हैं, ठीक। और ये जो आपको दिया है कि दिनांक एक आठ दो हज़ार बाईस तक या इसके पूर्व शैक्षणिक अर्हता बीस तक, माफ़ कीजिएगा एक आठ दो हज़ार बीस तक या इसके पूर्वी शैक्षणिक अर्हता मांग मान्य है, क्योंकि वो डेट जो दिया हुआ था कट ऑफ डेट आपको डॉक्यूमेंट्स के लिए फॉर्म भरते समय फार्म फायरमैन का, तो वो वहीं आपको यही डेट दिया हुआ था, तो इसी के पहले आपका मान्य है, यानी कि एक अगस्त 2022 से 2000 माफ़ कीजिएगा 2020 दिया हुआ है, 2020 से पहले ही आपका जो भी इंटरमीडिएट होना चाहिए या ये कम से कम होना चाहिए, क्योंकि इंटरमीडिएट आपका क्वालिफिकेशन हो गया। अब जन्म जो प्रमाण पत्र होता है यानी कि जन्म तिथि कैसे मिलाया जाता है, तो ये मैट्रिक के जो सर्टिफिकेट होता है आपका टेंथ क्लास का, उसी के अकॉर्डिंग मिलाया जाता है, ठीक। फिर देखिएगा सक्षम पदाधिकारी द्वारा निर्गत जाति प्रमाण पत्र, तो मैट्रिक का भी रिजल्ट ले लीजिएगा और आप मैट्रिक का सर्टिफिकेट भी ले लीजिएगा, इंटर का रिजल्ट ले लीजिएगा, इंटर का सर्टिफिकेट होगा तो ले लीजिएगा, नहीं तो प्रोविजनल ले लीजिएगा, ठीक। असमक्ष पदाधिकारी द्वारा जाति प्रमाण पत्र, जैसे कि आप आरक्षण के लिए जाति प्रमाण पत्र दीजिएगा, जैसे अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अत्यंत पिछड़ा वर्ग, पिछड़ा वर्ग के कोटि के जो भी अभ्यर्थी अपना ले रहे हैं कोई भी आरक्षण की सुविधा वो लगाएंगे, जैसे ई डब्ल्यू एस वाले ई डब्ल्यू एस भी लगाएंगे। और ये आप देखिएगा इनमें एक आपको ध्यान देने वाली बात है कि पिछड़े वर्ग और अत्यंत पिछड़े वर्ग के अभ्यर्थी जो होंगे वो क्रीमी लेयर रहित यानी कि एनसीएल भी ले जाना है, नॉन क्रीमी लेयर जिसे बोला जाता है, ये भी प्रमाण पत्र ले जाना है। अगर ये प्रमाण पत्र छोड़ते हैं तो समझिए कि आपको एक तरफ से आपको कोई आरक्षण की सुविधा नहीं दिया जाता है, फिर आपका दिक्कत प्रॉब्लम फेस करना पड़ेगा। और सभी बिहार के डॉक्यूमेंट्स आपको लेकर जाना है, ठीक। तो ये एनसीएल भी आपको लेकर जाना है। फिर से मैं बता देता हूँ कि जाति प्रमाण पत्र में जो बीसी और ईबीसी वाले कैंडिडेट होंगे वो वो उनको क्या लेकर जाना होगा, एनसीएल लेकर जाना होगा, यानी कि ओबीसी वाले जो कैंडिडेट होंगे उनको एनसीएल भी लेकर जाना है, ठीक, ये भी ध्यान में रखिएगा। और जो विवाहित या अविवाहित कोई भी जो महिला अभ्यर्थी हैं वो पिता के नाम पर सभी सर्टिफिकेट लेकर जाएंगी, ये भी ध्यान में रखिएगा, तभी उनको आरक्षण की सुविधा मिल पाएगा। यहाँ पर साफ साफ दिया हुआ है कि महिला अभ्यर्थी विवाहित या अविवाहित जाति प्रमाण पत्र पिता के आधार पर निर्गत होने वाला ही मान्य होगा, यानी कि जाति प्रमाण पत्र अपने पिता के नाम पर ही ले जाना है, ठीक। और क्रीमी लेयर में नहीं आने वाले संबंधी प्रमाण पत्र एनसीएल तो ले ही जाना है, यहाँ पर देख लीजिएगा। बिहार राज्य के अस्थायी निवासी होने संबंधी प्रमाण पत्र सभी आरक्षित कोटि के अभ्यर्थी के लिए, ठीक। यानी कि अब यहाँ से कंफ्यूजन आपको दूर होना चाहिए, जो बार बार पूछ रहे थे, मैंने बताया था कि आपको बता देंगे। जैसे कि बहुत से अभ्यर्थी ये पूछते हैं कि सर हम शादी तो मेरा हो गया है, ठीक, सो हम निवास कहाँ से लगाएंगे। जैसे कि जाति प्रमाण पत्र तो साफ साफ दे रहा है पिता के नाम पर, तो निवास कहाँ से, निवास आप कहीं से भी लगा सकते हैं। जैसे कि अपने गाँव से भी लगा सकते हैं, जहाँ पर शादी हुआ है वहाँ का भी निवास, निवास तो बदलते रहता है ना, हर छः महीना में निवास बदलते रहता है, ठीक। सो निवास आप लगा सकती हैं, अपने ससुराल के ही लगा सकती हैं, बेटर होगा, वहाँ के निवास आप दिखा सकती हैं। लेकिन जो आरक्षण की सुविधा मिलता है वो पिता के नाम पर मिलता है, इसे जरूर गौर कीजिएगा, ठीक। तो आरक्षण वाला जो भी आप सर्टिफिकेट लगाइएगा वो पिता के नाम पर लगाइएगा। और बिहार होने संबंधी प्रमाण पत्र, यानी बिहार के कहीं भी क्षेत्र से हैं लेकिन बिहार होने संबंधी प्रमाण पत्र तो लगाना ही पड़ेगा आपको, मतलब निवास एक कहने का मतलब बिहार का। बिहार जो राज्य के गृह रक्षक वाले हैं अभ्यर्थी हैं, मतलब गृह रक्षक वाले जो पास हुए हैं वो अपना तो लगाएंगे ही, मतलब होमगार्ड वाले अभ्यर्थी अपना सर्टिफिकेट दिखाएंगे। बिहार राज्य के स्वतंत्रता सेनानी यानी कि फ्रीडम फाइटर वाले जो अभ्यर्थी होंगे वो भी अपना सर्टिफिकेट दिखाएंगे, वो साफ साफ इसमें लिखा हुआ है। और जो ई डब्ल्यू एस वाले अभ्यर्थी हैं वो अपना ई डब्ल्यू एस वाले सर्टिफिकेट लेकर जाएंगे, ठीक। नया पुराना कोई भी हो आपको लेकर जाना है, इस बात को ध्यान रखिएगा। अब यहाँ पर देख लीजिए, एक चीज़ यहाँ पर ध्यान देने वाली बात है, ई डब्ल्यू एस वाले अभ्यर्थी थोड़ा ध्यानपूर्वक देखिएगा। बिहार राज्य के आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के सदस्य होने संबंधी वित्तीय वर्ष बीस इक्कीस होना चाहिए। तो वित्तीय वर्ष बीस इक्कीस लिए मान्य प्रमाण पत्र होगा, तो ये आप कोशिश कीजिएगा कि बीस इक्कीस वाला ही प्रमाण पत्र लेकर जाए, अगर नहीं होगा तो नया लेकर तो जाना ही पड़ेगा। और जिन अभ्यर्थियों को कोरोना का लक्षण पाए जाएंगे उन्हें शारीरिक दक्षता परीक्षा में भाग लेने की अनुमति नहीं दी जाएगी। तो ये तो फालतू की चीज़ लिख दिया है, अब किसको कोरोना हो रहा है, ठीक। मैं भी आपको सुरक्षा तो रखना ही है, मास्क उसको लेकर जाना है, इस बात को ध्यान में रखिएगा। कोरोना संक्रमण को ध्यान में रखते हुए अभ्यर्थी सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करेंगे, अनावश्यक रूप से अपने साथ किसी को नहीं लाएंगे, मास्क पहने रहेंगे। मतलब कि ये सब आपको जो पहले हुआ था फिजिकल उसी टाइप से है कि आपको मास्क उसको पहन कर जाना है। और सभी योग्य उम्मीदवारों को विज्ञापन संख्या जीरो एक दो हज़ार इक्कीस में वर्णित सभी शर्तें और प्रावधानों को पूरा करना अनिवार्य है। तो ये ओवरऑल था, इसका मैं पीडीएफ शेयर कर दूंगा। कहने का मतलब ये है कि आप जाइएगा तो अभी से अपना डॉक्यूमेंट्स अच्छे से बनवा लीजिएगा, अगर नहीं बनवाए हैं तो अभी है तो बेटर है वो होगा, ठीक। और जो फॉर्म भरते समय का भी डॉक्यूमेंट्स होगा वो भी आप ले सकते हैं, जैसे कि उस समय का ही आपके ई डब्ल्यू एस होगा उस समय का, तो उस समय वाले उस समय का ही आप ले सकते हैं, ठीक, कोई दिक्कत नहीं होगा आपको। और नहीं है तो फिर तो उस समय तो बनवा नहीं सकते, तो अभी नया बनवा कर ले जाइएगा। तो ये बात ध्यान में रखिएगा। इसलिए बोला जाता है कि फॉर्म भरने से पहले आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए जो भी आप फॉर्म भर रहे हैं, नहीं तो आयोग कब खेला खेल देगा कोई नहीं जानता है। तो ये ध्यान में रखिएगा, तीन स्पर्धा में आपको भाग लेना है, दौड़ में पचास अंक है, आपको एक बार मात्र चांस मिलता है और इसमें पास कीजिएगा तभी हाई जंप और गोला फेंकने दिया जाएगा, ठीक। और गोला फेंक का पच्चीस नंबर है और यहाँ पर हाई जंप का पच्चीस नंबर है और गोला फेंक हाई जंप में तीन तीन चांस आपको मिलता है। यही जानकारी देना था और बाकी जो भी आपका डाउट है मैं जल्द ही आपको डाउट को क्लियर कर दूंगा। अगर कोई डाउट है तो जरूर कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, लाइव आऊँगा। और जितना भी पूछना होगा फिजिकल के बारे में आप लोग पूछ सकती हैं, और फिजिकल के बारे में पूछ सकते हैं आप लोग, फिजिकल के बारे में, डॉक्यूमेंट्स के बारे में। सो मैं जल्द ही आपको लाइव आऊँगा और आपका सभी सवाल लेने की कोशिश करूंगा। अभी थोड़ा तबीयत खराब है, आप सभी को पता है कि सब लोग बीपीएससी एग्जाम देने चला गया था, उसी में आपको तबीयत खराब हो जाने के कारण ही अब वीडियो भी नहीं आ पा रहा है और मेरा आवाज़ भी देख रहे हैं थोड़ा बदला बदला लग रहा है, ठीक। सो जैसे ही ठीक होते हैं आपको हर तरीका से बिहार के जो एक्साइज कांस्टेबल है उसका भी तैयारी यानी कि रिवीजन कराना है, उसका भी क्वेश्चन आप लोगों को कराना है, ठीक। जल्दी मैं आपको वीडियो देने शुरू कर दूंगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, वीडियो देखने का बहुत बहुत धन्यवाद।